तो काईस आज हम लोग रियक्ट करने वाले हैं टोटल गेमिंग का गेमिंग रूम सेटप टूर के उपर जो की 13 मिनेट 27 सेकंड का है और सायद से ये वीडियो मुझे व्यूज दे सकता है ठीक है हम थमनेल की बात करते हैं तीन करण रुपे का गेमिंग सेटप लिखा हुआ है सायद से लगते हैं मुह ऐसा खुला है कि यहां पर थोड़ा सा मामा या फिर बिमल खाके मुह खोला होगा थोड़ा से लाल लाल लग रहा है और आप सभी ला स्वागत है हमारे आज के एक नए मेरा नाम है अजय और आज हम लोग करने वाले गेमिंग रूम तूर यानि की सेटप लोग यह वाला वीडियो जानिवारी में आने वाला था बद बात में मैंने सोचाए क्यों आप ये पास टाइम लिगा और में बीच में बीमार ही हो गया था तो यह वाला जो रूम टूर वीडियो यह बहुत ही क्रेजी होने वाला है इसी बात पर चलो चलो और सब्सक्रों तीन करोड का गेमिंग रूम है मेरा बहुत खतना के धाई तीन करोड का होगा एसा मैं बोलता हूँ आप लोग देखके बताना कितने का है बाकी अम लोग जाते हैं सिद्धा गेमिंग र नहीं है एक सिक्रेट रूम है इसको में बाद में कभी रीविल करोगा अपना गेमिंग रूम यहां पर है और बहुत खतरना के लेट्स गो जाते हैं मज़ा आएगा तो स्टार्टिंग हम लोग करने वाले है रेस्ट रूम से इसको बंद करेंगे वरना कोई भी आ जाएग हैएँ ममी कभी ही आ जाते है और उनको रोग भी नहीं सकते है तो हैं रेस्ट रूम में एक बेड़ में बाद में दिखाोगा और यहां।र यहां पर गेमिंग्रूम है वह भी बाद में दिखाोगा यह सबसे बेले टीवी by में देख रहा हूँ बोरूटो नरूटो iyetून म हम लोग करने वाले रूम टूट और रूम के लिए मेसम्ने आपरी से यह जुड़ के कहस में है कि अले मतलब अगर डबल सोना भी चाहे तब भी कोई सो नहीं सकता है इसके उपर मेरे साथ में समझ लगो तो अब बात मैं खेर छोड़ यार रभी मैं क्या बात चीत रहो मुद्दे प्याते है तो बेड पे ऐसे देखो लड़कों का बेड ऐसे ही होता यह मत सोचना की भाई तो देखो यह मिम्मत बनाना हो के कोई भी तो यह दोनो टीशेट मैं से कोई भी एक लेल लेता हो जब मैं recording करता हूँ उसके अलावा यह है टक्या जो की यहां पर बढ़ा रहता है और हाँ यहां पर मैंने switchboard लगा है पता है क्यो switchboard बेटे में मोबाइल को चार्जिंग कर सकता हूँ मतलब गेम भी केल सकता हूँ मुबाइल में चला होगा मतलब मुल्टी टास्किं करूगा सब चीजे एक साथ हो सकती है और हाँ यहां पर यह वाला बक्सा है यह गीतार का फुक्स नहीं होग है कुछ लोग सोचे कि चोड़ो वह सब बात होगो हाँ यहां में मैंने एक शेल्फ बढ़वाया यह वाला पाटिया बट उससे पेर है के भाई यह मालिक पाटिया नहीं दिखा हो अब भी देखो या तुमको मैं पैसा देता हूँ सही तरीके से रेकोडिंग करो नहीं क्या बात होई तुम अपन यहां पे है कबाट कबाट बोले तो जो भी बोले इसको इंगलीज में आप समझो इसमें सामान रखा जाता है आजाओ केमरा में ना जाओ इधर अलका साओ मालिक यह देखो इसमें है सामान इसमें जैसे की आप लोग एलेक्सा का बक्सा देख सकते हो प्लेटेशन आता है प्लेट फायो करके ची जाती है सब लोग जानते होगे उसका यह सब यह यूटूब में बेजाता यह यूटूब से ना मैं गीफ्ट नहीं है ता हूँ मेरे यूटूब वाले बोले कि अजुभाई हम आपको गीफ्ट देना चाहते मैं बोला मैं क्यों गीफ्ट लूँ मैं मैं ऐसे गिफ्ट पगरा नहीं लेता बर्चेपुर्णों ने बोला अजुभा यापी हो गेमिंग इंडर्स्ट्री के इंडिया के करता दरता सब कुछ मदलब इस्तना चूना वारा मैं बोला बेज दो फिर किफ्ट बेज दो मैं फिर अपना भी एक होता है ना यार कुछ पूल रहे है तो बंद नहीं होते टाइम पे है पुराने हो जादे ना फिर यह लपड़ा होता है तो हाँ तो उस वाजे से मैंने गिफ्ट को किया एक से और अभी शेल्प की बार यह केमरा में थोड़ा थोड़ा की सकी है हाँ यह बात केमरा मेरे से अटना नहीं चीए और पानी का बोटल यह माइक यह यूटूब ने मेरे को पानी का बोटल बापीश बेजाता है किवाली को कि अज़ भाई प्लीज आप गिफ ले लिजे मैं बोला में गिफ बगेरा नहीं लेता हूँ तो फिर मैं उनने फोर्च किया तो अभी क्या कर सकते तो मैंने ले लिया य Samsung Galaxy S24 वालों ने भी mobile बेजा था मैंने खरीदा था इसलिए बेजाता हूँ के बरना भाई नी बेच पेवलो हाँ उसके अलवा यह तो टीवी इतना तो भाई मैं वोरर गेम में नी डर आ जितना भी डर गया मैं लोग क्या हुआ एसा यह भाई इसको सही रखेगी हाँ तो अ इसी बात पर भाई यह वीडियो को लाइक कर दें नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाल आइकन दबा दो और आज आप गेमिंग रूम में जाते है तो भाई यह अभी टाइम आ चुका है अपने गेमिंग रूम को देखने का और मैं पहले ही बता दू यह कोई 3 करोड का गेमिंग सेट अप नहीं है नाही 1 मंजे मजे में बोलता हो यह से कुछ भी बोल दिया मनमें आया जैसा तो हां मेरा जो गेमिंग सेट ऊप है इसका रिएल प्राइज मेरे ख्याल से मेरे ख्यालस जहां तक मेर Kelsey मेरे को लगता है 25-30 लाग हो और जो मैंने बाकि अभी आप लोग वाला गेमिंग सेटप देखो यह भी बहुत खतरना गेमिंग में दिखाता हूँ यह है मेरे PC दोनों बठा पीसी देखने से पहले आप लोगों को मेरी गेमिंग चेर देखने चाहिए यह बहुत ज्यादा साथ देती है इसमें मैं बेटता हूँ गेमि बाकि आगे बढ़ते हैं यह CPU यह में CPU है यह थोड़ा निचे करो इसमें रेकोडिंग होती है सभी चीजों की इसमें लाइटिंग वगेरा भी मैंने बहुत सही करवाया है इसमें 2080 Ti लगा है उसके अलावा CPU Intel का है Intel i9 रेम लगी हूई है इसमें कुछ 64 GB रेम है और यह वा है और वो दोनों मॉनीटर है यह दो वाले और यह मेरे हेड़फॉन है और यह वाला जो मॉनीटर है यह 4K मॉनीटर वीत 144 हर्ट्स वाला है मतलब काफी तगड़ा है इसमें मैं जैसे हाई ग्राफिक्स गेम हो गई गोड़ोफ फॉर जी टीए फाइव यह सभी चीजे मैं इसमें घेलता हूँ बट अगर कोई नॉर्मल वाली गेम होती है ना तो वह भी में इस मॉनीटर में खेल सकता हो बट इसमें 60 hertz है तो इस वजे से मैंने सो साइड मॉनीटर बना दिया हाँ अभी बातचित आती है यह वाले मोनीटर की यह वाला जो मानीटर है यह इसके साथ MSI का और Intel का i9 इसमें मैंने लगाया है और इसमें 108GB RAM 128GB RAM और हाँ यह जो गेमिंग केश है ना यह मतलब मेरे को छोटा बढ़ रहा है I think मेरे को इसको बड़ा खरीदना है 90,000 के आसपास का सिप केबिनेट आता है वह वाला बड़ा केबिनेट मेरे को खरीदना है बट बाद मे मैंने सोचा कि अभी नहीं खरीदें बाद में जाके खरीदेंगे यह वाले केश में क्या प्रोब्लम आ रही है मैंने यह वाला चीज क्यों हटाया है इसमें 4090 है और साथी में CPU i9 है तो हीट बहुत ज्यादा करता है इस वाजे से मेरे को यह वाला जो पाट आता है उसको हाँ बट इसका परफोर्मस में कोई फरक नहीं बढ़ता इसका परफोर्मस अलगी लेवल पर भाई इसका ना मतलब देखो जी जान जो बोलते है ना GPU और CPU है वह दोनों तोड़ू-फोड़ू है यह वाले computer की बात चीट करते है यह है मेरा 3rd computer जो की backup computer है यह वाला PC बहुत 6,000 या 60,000 का मैंने खरीदा था और इसको मैंने लगाया है यह वाले CPU के साथ यह CPU भाईयो लिटरली बहुत ज्यादा मेरे लिए special है क्योंकि यह मैंने खरीदा था जब मैं first time gaming करना start किया था यह मेरा पहला CPU है और इस पे लगा है Intel i5 और साथी में एक GPU है वह GPU का मेरे को पत फरीफायर जब खेलता हूँ तब इसमें खेल देता हूँ कभी कभी PC ना रहता है तो वैसे में वीडियो बनाता हूँ तब PC में कहलता हूँ इसे नॉर्मल मोबाल में भी खेल लेता हूँ तो हां यह कीबोड है यह 12-13000 का keyboard है काफी महेंगा है इसलिए मैं बता रहा हूँ अगर तुम लोग देखो गए गोगल से गोगल दिखने में तुमें लगेगे बहुत ही नॉर्मल है बट इसमें यहां पे speaker वगएरा है charging वगएरा भी कर सकते हैं यह कुछ 30,000 के आसपास के मेरे को YouTube ने gift किया था तो thank you YouTube और बाकी तो तुम देखी सकते हो यह router है जिससे मेरे सभी PC को internet मिलता है जितने भी PC यहां पे है सभी को यह TP-Link का router जो है वो देता है internet तो यह है मेरा setup बाकी तुम टेबल देख सकते हो और भी चीज़े देख सकते हो यह देखो भाई आराम से सभी चीज़ों के उपर cinematic डाल दो संतोस भाई एकदम बढ़िया से केमरा चलाओ यार जो कि मेरे को आप लोगों को दिखा नहीं है आजाओ यह है माइक यह माइक GoXLR के साथ जाता है GoXLR को एक बार दिखा देना माइक को भी दिखा दो उसका भी कोई टेंशन यह देखो यह GoXLR है यह साउन बोड है जिससे जो ध्वनी इससे उत्पन होती है बनती है यह माइक से यह वाला माइक जो है ना मेरे पूरे सेटप का सबसे सस्ती कोई चीज है मेरे पूरे सेटप में गेमिंग सेटप में तो यह माइक है और यह माइक की कोईट है 76,000 तो लेने का एक ही रिजन था मेरा चैनल पूरा वह इस पे चलता था मरला फेस नहीं था तो इस वाजे से मैंने माइक पे इतना खर्चा किया था बट इससे पहले मैं माइक युज करता था वह 40,000 वाला था और उसके बाद सिद्धा मैंने जंप मारा वह 76,000 वाला लिया तो हाँ यह वाला माइक है यह हेड़फोन है HyperX का यह वाला देखो यह बढ़िया से HyperX का यह मेरे पास काफी टाइम से है अमीद भाई और मेरे पास सेमी है यह है Logitech का Brio जो की 4K में recording करके देता है मतलब जब दो दो ring light खरी दिये face reveal के बाद क्योंकि मेरे face पे light चाहिए वरना जो मेरा camera है वह सही तरीके से lighting नहीं लेगा और मेरे को नहीं दिखायेगा तो इस वज़े से मेरे को भी ring light लेनी पड़ी और मैंने ले ली ring light एसा कोई tension नहीं है ring light ले लेने का और लगा देने का बढ़िया चलता है तो हाँ यह सब system है बाकी AC है ceiling वगरा तुम लोग देख सकते हो यह है मेरा gaming setup हाँ आपके बाकी जो gamer है चपरी gamer की तरह मैंने setup नहीं किया है कि कहीं पे भी मतलब LED strip लगा दी वो lighting बहुत ज्यादा ओना फिर gaming room कम मेरे को ना चांदनी बार ज्यादा लगता है मैंने नहीं बनाया है मैंने gaming room बनाया है जो कि gaming room की तरह लगेगा और हाँ जैसे मैंने facecam वाले वीडियो में gaming room बनाया था वो भी एक perfect gaming room था उसमें मैंने दिमाग लगाया था काफी ज्यादा वेसा दिमाग मैं यहाँ पे भी लगा सकता हूँ बट अगर इस वीडियो पे आप ल ज्यादा नहीं लगा होगा मैं बटा दिखने में फाडू दिखेगा मतलब मैं इस gaming room पे और 30,00,00 का खर्चा कर सकता हूँ और मेरे को करना भी है बटा अगर तुम कर देते हूँ comment वगरा target complete तो मैं सिद्धा जैसे ही वो बना होगा gaming room उसका वडियो बनाके मैं डाल दूग हाँ अभी ना मैं night करता हूँ मतलब light वगएर सब बंड कर देता हूँ और LED strip लगाता हूँ मतलब start करता हूँ LED जो आती RGB वगएरा और उसके बाद में दिखाता हूँ केसा room दिखेगा हाँ उसका अलगी look होगा बता चांदनी बार नहीं लगेगा बाकी gamer जो बनाते हूँ चांदनी बार नहीं लगेगा तुमको लगेगा कि नहीं gaming room है तो आज अब करता है भी light को बंद और दिखाता हूँ मैं अभी के लिए मैं सिप RGB light ओन करिए तो आप लोग cinematic enjoy करो